हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि Valentine Special है और इसीलिए हमारे पास यहाँ पे तीन पाइल्स की जगह पर फोर पाइल्स हैं। तो फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज़ रहेंगी, सेकंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ रहेंगी, एंड थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए, फोर्थ पाइल में जैसे कि आप पढ़ पा रहे होंगे हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है, तो आपके पार्टनर की सीक्रेटली यू नो आपकी क्या फीलिंग्स हैं, क्या वो मन ही मन आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में सोचते हैं या फील करते हैं, कहना चाहते हैं लेकिन नहीं कह पाते हैं, इन्हीं सब चीज़ों को हम इस पाइल में देखेंगे और इसको हम रीडिंग के बाद देखेंगे। तो सबसे पहले जेमिनीज़, हम आपकी एनर्जी से शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे ओरेकल कार्ड से टाइम का कार्ड है, पैशन एंड फ्रीडम के भी कार्ड्स हैं, एंड राइडर वैट से आप लोगों के लिए eight of wands reverse, queen of pentacles and king of swords reverse के कार्ड्स हैं। तो देखिए, सबसे पहले मुझे ये दोनों कार्ड्स दिख रहे हैं और ये दो कार्ड्स आपकी रिलेशनशिप में या फिर आपकी लाइफ में दो लोगों की भी बात कर सकते हैं और ये आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं। और देखिए, अगर ये दो लोग हैं आपकी लाइफ में तो एक फ़ीमेल दिख रहे हैं, एक मेल दिख रहे हैं, या फिर एक की काफ़ी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं, दूसरी की काफ़ी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं। और जो मैस्कुलिन एनर्जीज़ वाले इंसान हैं उनकी वजह से इश्यूज़ और मसले रह सकते हैं और फेमिनिन एनर्जीज़ वाले इंसान की वजह से एक प्रैक्टिकल टैंजिबल सपोर्ट किसी लेवल पे आपको मिल रही है। और जेमिनीज़, अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं देखिए कहीं फरवरी स्टार्टिंग में या फिर कुछ टाइम से, या हो सकता है फरवरी मंथ में भी आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप माइंड से चल रहे हैं, आप थोड़े से अपफ्रंट हो रहे हैं और कहीं देखिए पावर पोजीशन अथॉरिटी आपके लिए काफ़ी मायने रख सकती है। थोड़े ईगो इश्यूज भी रह सकते हैं और देखिए थोड़े से कंट्रोलिंग और डोमिनेटिंग भी आप रहते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए फ्रीडम का कार्ड कहता है love can only flourish and grow in freedom, create space to receive more. तो देखिए यहाँ पे ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। वो जेमिनीज के लिए हो सकता है कि आप अपने लिए फ्रीडम चाह रहे हैं, आप अपने लिए स्पेस चाह रहे हैं और ज़्यादा देखिए मुझे दिख रहा है कि आप काफ़ी कंट्रोलिंग हो रहे हैं, डोमिनेटिंग हो रहे हैं और वो स्पेस आप अपने लिए नहीं रख रहे हैं और कहीं अपने पार्टनर को भी नहीं दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। और देखिए कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि भाई आपके पार्टनर आपको वो स्पेस नहीं दे रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी कि आप एक फ्रीडम चाह रहे हैं, जो भी हो। देखिए यहाँ पे कार्ड की तरफ से आपको एडवाइस है कि जब एक हेल्दी स्पेस रिलेशनशिप में होती है तो उसमें रिलेशनशिप और ग्रो करता है, नेक्स्ट लेवल पे जाता है, फ्लरिश करता है। तो यहाँ पे देखिए इस चीज़ का आप ख्याल रखें। एंड मिड फरवरी के लिए यहाँ पर passion and queen of pentacles के कार्ड्स हैं। पैशन कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, एक बहुत ज़बरदस्त यू नो कनेक्ट की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप मन ही मन अपने पार्टनर के लिए महसूस कर रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और कहीं देखिए आप कॉन्क्रीट कुछ इस रिलेशनशिप के लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस अब यू नो आप बातें नहीं बहुत ज़्यादा करना चाहते हैं या फिर अपने पार्टनर की तरफ से भी अब आप बातें नहीं चाहते हैं। You really want something again concrete in this relationship to happen, commitment, long term stability, security, ये सब चीज़ें फिर से मैं कहूँगी या तो आप चाह रहे हैं या फिर अपने पार्टनर को दे रहे हैं। अब ख्वाबों में या फिर इमेजिनरी वर्ल्ड में आप इस रिलेशनशिप को नहीं देखना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं एंड फरवरी के लिए eight of wands reverse and time के कार्ड्स कहते हैं कि चीज़ें उस डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं, या फिर हो सकता है कि आप बहुत स्पीड से इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाह रहे हैं और उतनी स्पीड नहीं हो पा रही है। कहीं फिर से मैं कहूँगी कि चीज़ें स्लो दिख रही हैं और कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और देखिए नीचे टाइम का कार्ड कहता है कि या तो आप राइट टाइम का वेट कर रहे हैं या फिर देखिए यहाँ पे कार्ड्स कह रहे हैं कि थोड़ा सा टाइम और लग सकता है, थोड़ी सी पेशेंस रखने की ज़रूरत है। और देखिए क्या होता है ना जेमिनीज, एक तो हमारा टाइम होता है जहाँ पे हमें लगता है कि बस you know इस टाइम तक ये हो जाना चाहिए, और दूसरा डिवाइन टाइम होता है और हमारे टाइम से डिवाइन टाइम ज़्यादा बेहतर होता है। तो यहाँ पे देखिए कार्ड की तरफ से आपके लिए ये भी मैसेज रह सकता है कि जो भी आप चाहते हैं आप उसके लिए एफर्ट करें, आप उसके लिए मेहनत करें, लेकिन बियॉन्ड द पॉइंट किसी टाइम को लेके आप फिक्सेटेड ना हों, आप डिवाइन टाइमिंग पे ज़्यादा फेथ करें। तो ये थी जेमिनीज़ आपकी एनर्जीज़ और नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की फरवरी मंथ में क्या एनर्जीज़ रहेंगी। एंड जेमिनीज़ इस रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ रहेंगी। तो देखिए आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे ओरेकल से self love, synchronicity and science first petal के कार्ड्स हैं। एंड राइडर वैट से आपके पार्टनर के लिए lovers reverse, four of pentacles and ten of cups reverse के कार्ड्स हैं। तो देखिए सबसे पहली चीज़ इस रीडिंग में मुझे दिख रही है कि जो दोनों कार्ड्स लव, प्यार, मोहब्बत की बात करते हैं, सोल कनेक्ट की बात करते हैं, कहीं इस रिलेशनशिप को फॉरएवर चाहने की बात करते हैं, वही कार्ड्स रिवर्स हैं। तो देखिए इसका मतलब यही होता है कि ये सब आपके पार्टनर चाह रहे हैं, लेकिन कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी हैं, कुछ ब्लॉकेजेस भी इन्हीं एनर्जीज़ के लिए वो महसूस कर रहे हैं या फिर you know उनकी तरफ से दिख रही हैं। तो देखिए लवर्स का कार्ड फिर से हम देखें तो सोल कनेक्ट की बात करता है, बहुत ज़बरदस्त एक पैशनेट एनर्जीज़ की बात करता है, डीप कनेक्ट की बात करता है, जो कि आपके पार्टनर आपके लिए महसूस कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले भी दिख रहे हैं। और टेन ऑफ कप्स का कार्ड हमेशा साथ रहने की बात करता है, इस रिलेशनशिप को फॉरएवर अपनी लाइफ में रखने की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, फैमिली की बात करता है। और ये कार्ड भी रिवर्स है। तो फिर से देखिए वो एक अगेन टुगेदरनेस चाह रहे हैं आपके साथ, हमेशा के लिए आपका साथ चाह रहे हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड कहीं हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं। और देखिए ये फैमिली का कार्ड है तो हो सकता है कि उनकी या आपकी फैमिली की वजह से भी कुछ इश्यूज़ हैं जिनको लेकर वो हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, या फिर जिनको लेकर कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं। और देखिए यहाँ पे सिंक्रोनिसिटी एंड साइन का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और कंफर्म करता है। इस कार्ड में लिखा हुआ है align to your desires, notice signs and symbols for validation. तो देखिए वो और श्योर होना चाहते हैं। मे बी कुछ जेमिनीज के partner literally you know signs और ज़्यादा देख रहे हैं, जिससे कि उनको ये पता लगे कि भाई वो जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, यानी कि आपके साथ फ्यूचर सोचना या फिर आपके साथ इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना क्या ये सही है, या फिर से मैं कहूँगी क्या वो ऐसा सोच के या फिर ऐसा चाह के ठीक कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्लियरली सिंक्रोनिसिटी एंड साइंस का कार्ड कहता है कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है।
वो और कंफर्मेशन और श्योरिटी चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और देखिए यहाँ पे फर्स्ट पेटल का कार्ड कहता है something is beginning to fade and fall apart, a flower can not bloom again. तो हो सकता है कि पीछे आप दोनों के बीच में कुछ इश्यूज हुए, कुछ मसले हुए जिनको आपके पार्टनर ने कहीं दिल पे ले लिया है, जिनकी वजह से किसी लेवल पे किसी तरीके से उनकी अट्रैक्शन ख़त्म हुई है। और यहाँ पे देखिए कार्ड कहता है कि जैसे वो पहले आपके लिए महसूस करते थे वैसा वो करंटली नहीं महसूस कर रहे हैं। और हो सकता है कि जेमिनीज आप इस चीज़ को महसूस कर पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, या फिर you know आप नहीं देख पा रहे हैं, बट मन ही मन के लिए उनके लिए कहीं ऐसा ही दिख रहा है कि किसी लेवल पे किसी तरीके की उनकी अट्रैक्शन थोड़ी सी कम हुई है, थोड़ा सा you know एक डिस्टेंस मन ही मन उनके मन में आया है आपके लिए या फिर इस रिलेशनशिप के लिए। और देखिए सेल्फ लव का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि पीछे उन्होंने खुद को बहुत इग्नोर किया है, उन्होंने खुद के बारे में नहीं सोचा, आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में बहुत सोचा है और अब कहीं वो खुद के बारे में सोचना चाहते हैं, कहीं खुद के ऊपर भी फोकस करना चाहते हैं। तो ये था जेमिनीज आपके पार्टनर की एनर्जीज। और नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। एंड जेमिनीज इस रीडिंग में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए आप लोगों के लिए ओरेकल से luminous, arrow heart and closed gate के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से आप लोगों के लिए nine of cups reverse, seven of cups reverse and the world के कार्ड्स हैं। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे the world and closed gate दिख रहे हैं और द वर्ल्ड का कार्ड टारो में एंडिंग्स और बिगनिंग्स की बात करता है, एक फेज़ के ख़त्म होके नए फेज़ के शुरू होने की बात करता है, कंप्लीशन की बात करता है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे एंडिंग्स और बिगनिंग्स सबके लिए डिफर कर सकती हैं, कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव हो सकती हैं, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकती हैं। तो फिर से देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो चीज़ें पीछे इश्यूज़ क्रिएट कर रही थी, प्रॉब्लम्स हो रही थी, या फिर you know in general ही कुछ चीज़ें एंड हो रही हैं और एक नया फेज़ आप दोनों ही अपनी लाइफ का शुरू करना चाह रहे हैं और इसी से रिलेटेड कुछ दरवाजे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बंद कर रहे हैं। और देखिए ये दरवाज़ा भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है जिससे आप किसी लेवल पे कनेक्शन ख़त्म कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए प्रोजेक्ट हो सकता है, काम हो सकता है। अगेन कोई भी चीज़ को आप बंद कर रहे हैं, उससे रिलेटेड दरवाज़ा बंद कर रहे हैं और अपने पार्टनर के साथ एक नई बिगिनिंग आप किसी लेवल पे शुरू कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप में ही एक एंडिंग हो रही है, जहाँ पे देखिए आप दोनों के बीच का जो गेट है वो बंद हो रहा है। और देखिए ये दरवाज़ा हो सकता है जेमिनीज़ आप बंद कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि कुछ जेमिनीज़ हो सकता है कि ये गेट अपने पार्टनर और अपने बीच में जो है उसको बंद कर रहे हैं, कुछ जेमिनीज़ के पार्टनर के लिए हो सकता है। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि सरफेस लेवल पे आप लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन वो कनेक्शन नहीं महसूस कर रहे हैं। मन ही मन ऐसा लग सकता है कि भाई you know एक दरवाज़ा जो आप दोनों के बीच में था या है वो बंद हो गया है। और देखिए यहाँ पे ये भी हो सकता है कि जेमिनीज़ या तो आप या फिर आपके पार्टनर सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं एक दूसरे को। और देखिए जो भी हो, कहीं मिड फरवरी के लिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है कि बहुत ही एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज थी जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप में अच्छे से फोकस नहीं कर पा रहे थे। बहुत सारी चीज़ें माइंड में चल रही थी, बहुत सारे थॉट्स चल रहे थे और कहीं सोच बहुत ज़्यादा रहे थे, कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे जो भी चाह रहे थे उसको करने के लिए। और कहीं हो सकता है कि कुछ डिसीजन, कुछ चॉइस भी लेना चाह रहे थे, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। तो मिड फरवरी में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उन डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करना चाह रहे हैं जो आप अपने लिए चाहते हैं या फिर इस रिलेशनशिप के लिए चाहते हैं, उस पर फोकस करना चाहते हैं, उसके लिए कॉन्क्रीट स्टेप्स लेना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं मन ही मन एरो हार्ट्स का कार्ड कहता है this love takes you in a different direction. तो बहुत ज़बरदस्त एक प्यार मोहब्बत आप दोनों ही एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आप दोनों या फिर आप दोनों में से किसी एक को ऐसे लग सकता है कि भाई ये प्यार आपको कहीं दूसरी ही दुनिया में ले जाता है और ऐसा रिलेशनशिप आपने अब तक अपनी लाइफ में नहीं एक्सपीरियंस किया। और देखिए शायद इसीलिए एंड फरवरी के लिए यहाँ पे nine of cups reverse and luminous के कार्ड्स कहते हैं कि चीज़ें किसी लेवल पे बेटर हो रही हैं, कहीं एक प्यार मोहब्बत रिवाइव हो रहा है। और देखिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड विश कम ट्रू होने की बात करता है और कुछ ऐसा ही किसी लेवल पे हो रहा है, एक हैप्पीनेस एक जॉय भी रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं सब एनर्जीज़ में एक मिसिंग फीलिंग भी है, यानी कि फिर से मैं कहूँगी हैप्पीनेस है, जॉय है, रेडियंस है, क्योंकि ल्यूमिनस का कार्ड कहीं बहुत ही एक ब्राइट और हैप्पी एनर्जीज़ की बात करता है, लेकिन अगेन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी है। तो देखिए नटशेल में एंड फरवरी में चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, या फिर मैं कहूँगी कि कुछ भी मसले अगर आप दोनों के बीच में चल रहे थे तो वो काफ़ी हद तक फरवरी एंड में बेटर होते हुए दिख रहे हैं। तो ये आप लोगों के लिए फरवरी 2022 का एक ओवरव्यू था। और अब हम नेक्स्ट में देखेंगे कि आपके पार्टनर मन ही मन आपके लिए क्या महसूस करते हैं।
तो जेमिनीज़ आपके पार्टनर की सीक्रेटिव एनर्जीज़ देखें या फिर हार्ट कन्फेशंस देखें तो देखिए जो उनकी एनर्जीज़ थी फरवरी मंथ के लिए, उनसे उनके मैसेजेस बहुत ज़्यादा रेजोनेट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए सबसे पहला मैसेज है be still in the unknown for now. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है चीज़ों को लेकर। और देखिए सिंक्रोनिसिटी एंड साइंस के कार्ड्स में भी हमने देखा था कि वो और चीज़ों को you know confirm करना चाहते हैं, वो और वैलिडेशन चाहते हैं। और ये कार्ड भी कहता है कि अभी you know उन्हें नहीं पता कि आगे क्या होगा, या फिर अभी तक उन्होंने फ्यूचर के बारे में नहीं सोचा है। और फिर से मैं कहूँगी कि वो श्योर नहीं है चीज़ों को लेकर। और यहाँ पे देखिए let me take the lead का कार्ड कहता है कि वो अपने तरीके से चीज़ों को करना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि पीछे आपके पार्टनर आपके हिसाब से चले और कहीं इसी वजह से किसी लेवल पे वो हर्ट हुए और अब उन्हें लगता है कि बस बहुत हो गया, अब वो अपने तरीके से चलना चाहते हैं, अब वो बियॉन्ड द पॉइंट आपके हिसाब से नहीं चलना चाहते हैं, वो इस रिलेशनशिप की लीड ले लेना चाहते हैं। और देखिए feels too good to be true का कार्ड एक दो चीज़ें कह सकता है। और यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ के लिए पॉजिटिव हो सकता है और कुछ के लिए नेगेटिव हो सकता है। देखिए अगर ये पॉजिटिव है तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें इस रिलेशनशिप में हो रही हैं जिनको देख के, जिनको सोच के आपके पार्टनर बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं। और होता है ना कभी-कभी कुछ ऐसा हमारी लाइफ में हो जाता है कि हमें लगता है कि हमने सोचा ही नहीं था, उससे भी ज़्यादा मिल गया है और हमें विश्वास ही नहीं हो रहा कि इतना अच्छा हमारे साथ भी हो सकता है। तो फिर से देखिए जो भी आप कर रहे हैं उसको लेके या तो आपके पार्टनर you know ऐसा सोच रहे हैं, ऐसा महसूस कर रहे हैं और यही आपको कहना चाहते हैं। और कुछ जेमिनीज़ के पार्टनर के लिए हो सकता है कि पीछे कुछ चीज़ें हुई हैं जिनकी वजह से उनका आपके ऊपर से विश्वास किसी लेवल पे ख़त्म हुआ है, वो आपको उस तरीके से ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए जेमिनीज़ हमने देखा भी कि आपके पार्टनर अगेन देखिए थोड़ा और श्योर होना चाह रहे हैं, कहीं कोई चीज़ फेड हो रही है, कहीं उनकी अट्रैक्शन मन ही मन थोड़ी सी कम हो रही है। तो जो भी आप कह रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, उनको विश्वास नहीं हो रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि वो हंड्रेड परसेंट कन्विंस नहीं है कि जो आप कह रहे हैं वही आप दिल से चाह भी रहे हैं या वही आप मीन भी कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हम कहते हैं कि भाई हमें विश्वास ही नहीं हो रहा कि आप ऐसे बोल भी सकते हैं, आप ऐसे कर भी सकते हैं। तो देखिए कुछ जेमिनीज़ के पार्टनर के लिए ये भी मैसेज रह सकता है। अगेन ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर रहेगा। और जेमिनीज़ आपका रिलेशनशिप है तो आप बेहतर कनेक्ट कर पाएंगे कि आपके पार्टनर क्या मीन कर रहे हैं। और वैसे भी देखिए टैरो Astrology ब्रॉडली स्पीकिंग आपको बताते हैं, ये जनरल रीडिंग होती है, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, सबकी सिचुएशन डिफर है, तो बिल्कुल एग्जैक्ट या फिर बिल्कुल एक्यूरेट नहीं होता है। अगेन ये एनर्जी लेवल पे हम बताते हैं और ब्रॉडली स्पीकिंग ये आपके पार्टनर के हार्ट कन्फेशंस हैं और ये आपके पार्टनर की सीक्रेटिव एनर्जीज़ हैं। तो ये था जेमिनीज़ आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।